नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं और आप सभी जानते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में कोई आप उद्योग करना चाहते हैं, सबसे बेहतर जो आपका उद्योग होता है ना, डेयरी फार्म होता है, मुर्गी फार्म होता है, बकरी पालन होता है। इस प्रकार से कई अलग अलग प्रकार के जो फॉर्म होते हैं ना, खोलकर अच्छे खासे आप पैसे कमा सकते हैं। इस साल जो है बिहार सरकार आपके लिए जो एक नया अपडेट लेकर आई हुई है, जिसमें कही हुई है कि लगभग सत्ताईस अरब के समथिंग जो पैसे हैं ना, हम अपना जो है उद्योग के तहत जो डेयरी फॉर्म होता है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि दूध का जो भी प्रसंस्करण हो गया, उसके माध्यम से जो है डेयरी फॉर्म खोलने पे आपको जो है अनुदान देंगे। यानी कि समझिए कि अगर आप भी डेयरी फॉर्म खोलते हैं तो आपको जो है सरकार यहाँ पे अनुदान देने जा रही है, जिसकी सभी जानकारी ऑलमोस्ट यहाँ पे आ चुकी है, कितना खर्चा होगा और कौन-कौन से चीज़ों पे जो है आपको अनुदान देखने को मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेके ज़रूर देखेंगे। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने टेलीग्राम WhatsApp Channel के साथ ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो उसका लिंक हमने नीचे दिया हुआ है, जाकर ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको जो है आ, मैंने एक पेपर का कटिंग दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख रहे होंगे डिस्प्ले पे। तो यहाँ पे बताया गया है कि उन्नीस अरब अंठानवे करोड़ छत्तीस लाख से राज्य भर में खुलेंगे नए डेयरी फार्म। यानी कि आप सभी जानते हैं डेयरी फार्म होता क्या है, इसके बारे में आपको हम थोड़ा जानकारी देते हैं। देखिए, इसमें होता क्या है कि दूध कलेक्शन हो गया, ठीक है, पशु पोषण हो गया, दूध की मार्केटिंग हो गया, दूध प्रसंस्करण हो गया, ठीक है, इस प्रकार के जो भी एक्टिविटी होता है ना वो डेयरी फार्म में ही आता है। तो इस प्रकार के आप काम करना चाहते हैं तो सरकार आपको इस पर सब्सिडी देने जा रही है, ठीक है। बोला बताया गया है कि सत्ताईस अरब पैंसठ करोड़ से गांव-गांव में खोले जाएंगे डेयरी उद्योग, यानी कि डेयरी फार्म खोले जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे बताया गया है कि राज्य में डेयरी उद्योग को मजबूत करने की जो कवायद है वो शुरू कर दी गई है। डेयरी उद्योग की मजबूती देने के लिए सरकार की ओर से सत्ताईस अरब पैंसठ करोड़ छिहत्तर लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा। यानी कि ये जो काम होता है बेसिकली ज़्यादातर जो है गांव क्षेत्र में ही होता है, हालांकि कुछ शहरी क्षेत्र के भी लोग इस इसमें इन्वॉल्व होते हैं, कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। तो इसमें इस प्रकार का काम करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा अपडेट है। इसमें बताया गया है कि ये राशि नए डेयरी फार्म, जैसे कि नए आप खोलेंगे तो आपको मिलेगा, पहले से आप ऑलरेडी काम कर रहे हैं तो आपको नहीं मिलेगा उस पर सब्सिडी, नए आप लगाएंगे डेयरी फार्म तो आपको मिलेगा, ठीक है। बताया गया है कि इसमें दूध कलेक्शन सेंटर हो गया, पशु पोषण हो गया, दूध का मार्केटिंग हो गया, दूध प्रसंस्करण हो गया, इकाई पर खर्च की जाएगी। चौथे कृषि रोड में इन योजनाओं को प्रस्तावित कर दिया गया है, यानी कि चौथे जो कृषि रोड मैप है इसमें जो है इसको प्रस्तावित किया गया है।
बाकी योजना स्वीकृति के बाद लक्ष्य कर जिलावार इससे आवंटित किया जाएगा। यानी कि अब जैसे ही अप्रूव होगा, ठीक है, कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया जाएगा, उसके बाद क्या होगा कि जिलावार जो भी मतलब पैसे होंगे उसको मतलब दिए जाएंगे कि ज़िले में जो है इतने लोगों को जो है डेयरी फार्म खोलने के लिए अनुदान दिया जाएगा, तो जो है आवंटित कर दिया जाएगा, ठीक है। पूरे बिहार में डेयरी फार्म खोलने के लिए उन्नीस अरब अंठानवे करोड़ छत्तीस लाख रुपए का खर्च का अनुमान किया गया है। इस लागत में सरकार की ओर से आठ अरब, ठीक है, बयासी करोड़ अंठानवे लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा। यानी कि देखिए, कुछ पैसे आपको खुद से लगाने होंगे और उस पर सरकार कुछ आपको अनुदान देगी, यानी कि सरकार कुछ हेल्प करेगी और कुछ अपना पैसे लगाकर आप डेयरी फार्म खोल सकते हैं और अपना एक छोटा मोटा जो बिजनेस है, स्टार्टअप है, रोज़गार है, क्रिएट कर सकते हैं। सरकार का मेन मोटिव यही है, ठीक है। बाकी यहाँ पे दूध प्रसंस्करण इकाई का पूरा खर्च सरकार देगी। देखिए, जो भी दूध प्रसंस्करण इकाई होगा उसका जो पूरा खर्चा होगा ना, सरकार आपको देने जा रही है। इसके साथ ही साथ दूध के प्रसंस्करण इकाई के लिए चार अरब, ठीक है, उन्नीस करोड़ अस्सी लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। पूरी राशि सरकार की ओर से दी, दे दी जाएगी। दूध की मार्केटिंग पर कुल पाँच अरब सतासी करोड़ साठ लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। इस पर सरकार की ओर से चार अरब पंचानवे करोड़ तिहत्तर लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा। पशुओं के पोषण पर दो अरब साठ करोड़ पचास लाख रुपए का अनुदान दिया सॉरी अनुमान किया गया है। इस पर सरकार की ओर से एक अरब इकहत्तर करोड़ पैंसठ लाख रुपए का अनुदान मिलेगा, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे दूध कलेक्शन सेंटर बनाने पे खर्च होंगे आठ अरब। दूध उत्पादन में राष्ट्रीय औसत से आगे है बिहार। दूध उत्पादन में आप सभी जानते हैं कि बिहार बहुत आगे है, इसलिए जो है बिहार को इस क्षेत्र में सरकार जो है सपोर्ट कर रही है कि आप जो है डेयरी फार्म खोलिए और अच्छे खासे कमाई करिए। अब जैसे ही इसका अप्रूवल मिल जाता है उसके बाद स्कीम बनेगा, जिलावार जो भी जानकारी है उसको भेजा जाएगा। उसके बाद इसके लिए जो है आवेदन लिए जाएंगे। अगर आप इच्छुक हैं, योग्य हैं तो फॉर्म को भरना होगा। फॉर्म को भरने के बाद आपको जो भी अनुदान है आपको दी जाएगी। तो फिलहाल अभी डेटा निकल के आया हुआ है, अप्रूव नहीं हुआ है, स्कीम चालू नहीं हुआ है। जैसे ही चालू होगा इसके बारे में कोई जानकारी आएगा तो आपको बता दी जाएगी। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमें यूट्यूब पर जरूर सब्सक्राइब कर लें। अभी तक आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है वहाँ भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे हम शॉर्ट वीडियो बनाकर आपको जानकारी देते हैं। और साथ ही साथ टेलीग्राम WhatsApp Channel से ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो लिंक नीचे दिया गया है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। Thank you very much.